The voltage arc characteristics of a power source is given by I²-600V-60 of the arc characteristics is I²-20V-16 determine the power of the stable arc and if the arc length voltage characteristics is this then find the optimum arc length for the maximum power. हमको निकलना क्या क्या है, power of the stable arc और दूसरा क्या निकलना है, optimum arc length for the maximum power maximum power होगा, उसमें optimum arc length क्या होगा, वह हैंड आउट करना है तो यहां से आप voltage arc characteristics of a power source is given by this यह जो दिया हुए I²-600V-60 यह है जो आपको दिख रहा होगा कि यह linear नहीं है क्या है, यह non-linear है, non-linear कैसे बोल रहा है, कि I² है तो यह क्या है, non-linear है, linear तो है नहीं तो इससे में को पता चल रहा है कि यहां पर क्या होगा constant voltage source को apply नहीं करेंगे, हम लोग क्या करेंगे यह constant current source, यह constant voltage source में क्या होता है linear होता है, यह linear characteristics को सो करता है तो हम लोग यह नहीं यूज़ करेंगे, यहां पर कौन सा constant voltage source, हम लोग को क्या यूज़ करना है, constant voltage source, इससे आपको पता होना चाहिए, इसको देखने बाद आपको यह फिलोना चाहिए कि यह कौन सा है, constant current source का है, question है, of the r characteristics, और जो r characteristics का जो यह relation दिया हुए, i प्रावर 20, v-16, यह दिया हुए, determine the power of stable, stable r का क्या है, power निकलना है, तो हमको इस चीज़ को देखने के बाद हमको क्या है, i square minus 600, v-16, इसको देखने के बाद आपको यह पता चल रहा होगा कि यह क्या है, इसके help से हम क्या करेंगे, constant current source को हम यहां पर apply करेंगे, और constant current source में यह क्या है, i, यह क्या है, voltage, यह क्या है, voltage r characteristics, यह voltage r, मतलब, यहां पर के voltage के, मतलब, applied जो voltage हो रहा है, वहां पर करेंगे, मतलब, power source का current है, अब arc का current क्या है, arc characteristic का current यह है, आपको यह भी बता में, i, बराबर 20, v-16, यह arc का current है, और stable arc होने के लिए, हमको क्या होना पड़ेगा, i transformer, transformer, transformer जो current दे रहा है, यह क्या है, transformer current है, आपका arc current है, तो यह क्या है, transformer current और arc current क्या होना चाहिए, हम i से transformer current का दिखा रहे हैं, और i, i, a से arc current, यह दोनों जब बराबर हो जाएगा, तो हम क्या अगर देखेंगे, फोर stable arc मिलेगा, हमको, वहाँ पर arc क्या होगा, stable arc होगा, जब भी हमको stable arc करना है, विल्डिंग के समयश्टिवल arc, तो हमको क्या है, current, arc welding current, और transformer current क्या होना चाहिए, दोनों सेम होना चाहिए, i आपको दिया हुआ है, i इतना दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं, i जो दिया हुआ है, यहाँ पर, तो इसको दोनों तरफ हम square कर लेते हैं, क्योंकि इसको root करेंगे, तो थोड़ा complicated हो जाएगा, तो i square आपको दिया हुआ है, minus 600, b minus 60, यह आपको दिया हुआ है, अब i इतना दिया हुआ है, 20, b minus 16, यह आपको इतना दिया हुआ है, यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, नहीं, क्योंकि i है, तो इसको दोनों तरफ क्या होगा, square होगा इसका, यह इतना दिया हुआ है, हम i को क्या करेंगे, square कर लेंगे, r current को, यह कर लिए, यहाँ से क्या होगा, minus 600, b minus 60, यह क्या हो जाएगा, 400, b square, plus, minus 32, through, 3 into 56, इतना आजाएगा, आप क्या किजी, इसको काट लीजिए, ठीक है, त्यास के आजए, minus 3, b plus, 180, यह कितना जाएगा, 2, b square, बती दुनी, 64, b, plus, 512, इतना आगे आपका, 512, अब क्या करना है, हम को यहाँ पर, 2, b square, यह इधर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, minus 61, b, और 180, मैं से इसको आप क्या किजीए, minus कर दीजीए, तो कितना आजाएगा, आपका, 3, 32, 0, इतना आगे आपका, यह क्या है, quadratic है, अपर इसको solve किजीए, solve किजीए, क्या होगा, आपका, यहाँ पर, alpha और beta का, दो value आएगा, मतलब, b का, दो value आएगा, यहाँ पर, voltage है न, तो क्या होगा, voltage का, दो value आएगा जैसे यहां पर आप D निकाल लिएगा सबसे पहले B square minus 4AC से तो आपका कितना आजाएगा 1065 समझे फिर आप यहां से क्या किजिएगा अब भी निकाल लिएगा तब ही बरबर क्या होता है minus जब इसको solve किजिएगा इतना D है यह आपका D find out होगा आप यूज किजिएगा तो यहां से आपका B का दो value आएगा क्या क्या आएगा 7.09 वोल्ट और क्या आएगा 23.40 वोल्ट यह दोनों वोल्टेज आपका आगया इस वोल्टेज को आप क्या किजिएगा I बराबर हमको जो दिया हुआ है कितना दिया हुआ है 20 V minus 16 इसमें आप पूट किजिए 20 V minus 16 क्योंकि आपको निकालना क्या है power निकालना है तो power के लिए आपको क्या क्या चाहिए पावर के लिए आपको V into I भी तो आपको पता हो गया यह निकालना है तो यहाँ पर क्या किजिए 20 पहले V बराबर हम 7.09 पूट करते है minus 16 तो यहाँ पर देख रहे होगा कि current क्या आ रहा होगा negative जो क्या है possible नहीं है उसके बाद क्या है I बराबर कि वही बराबर 23.40 पूट किजिए 23.40 पूट किजिए 23.40 पूट किजिए 23.40-16 इतना पूट किजिए तो क्या आएगा आपका इसको पूट करने बाद आप्टर सॉल्विंग 148 17 168 आएगा इतना आगे आपका उसके बाद आप क्या किजेगा यह आप करेंट ले लिजेगा क्योंकि करेंट पोजेटिव में आया है इतना एंपिय तो आप पावर बराबर आप लोग जानते होंगे क्या होता है भी इंटू आई भी आपको पता है कौन सा वोल्टेज लिए 23.40 अब आई कितना यूज़ करेंगे इसको यहां से सॉल्व करने बाद आपको कितना आ जाएगा 346 किलो वाट यह आपका क्या आगया यह आगया आपका आगयो प्रीनिली प्रीफा के समय पावर दूरिब्स छ मेंं यहां दिमार लगा ना था इन जो कि जो ट्रांसफेर्मरर क्रेंट आपको रहना यह दूनों doubts transformer voltage आर्क भोल्टेज दोनों सिम कर देते तो क्या हो जाता आपको मिलता अस्टेवल र इन द आपको क्या कीटना है maximum power निकलना यहां पर maximum power निकलना तो यो power आपका आएगा, i करके उसको क्या है art निकलना तो maximum maximum निकलना करेंगे, equipeet चर्देंगे 0 से, और जो value i l का आएगा, वही आपका answer आजाएगा, यहाँ से क्या जिसे आपको भी यह दिया हुआ है और i square आपको दिया हुआ है ट्रांस्फर्मर करेंगेंट जो कितना है तो माइनस छे सो भी माइनस 60 यह है आप क्या कीजेए सब को क्या कीजे ल के टर्म में कर लीजे करेंट को भी क्या करेंगे एल के टर्म है क्योंकि हमको एल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसियेट करना है तो माइनस छे सो भी बरावर कितना है 30 प्लस 5.5 है इसको यहां पर रख लेजिए माइनस 60 यहां से आपको क्या हो जाएगा आई स्क्वार बरावर माइनस छे सो यहां कितना आजएगा इतना आगया यहां से आई बरावर क्या हो जाएगा माइनस छे सो इतना आया इसको क्या किजिए आप हो जाएगा पावर बरावर आपको क्या जाएगा भी इंटु आई भी तो आपको पता ही आर्क वोल्टेज जो है यह दिया हुए 30 प्लस 5.5 है और करेंट जो आपका कितना निकालने माइनस छे सो माइनस थाट्टी 5.5 है वन बाई टू इसको आप क्या किजिएगा डिफ्रेंसियेट किजिएगा एल के रिस्पेक्ट में इक्वेट कर दिजिएगा जीरोक से तो जो यहां पे आप्टिवम आर्क लेन थाएगा वो एप आप इसे सॉल्व किजिएगा आप देखिये कि इतना आ रहा है या नहीं उसके बाद आप इतना कॉमेंट करके बताएगा कि यह जो लेन्द है अप्टिमम आर्क लेन्द यह आपका आ रहा है या नहीं